इन्हें तो आप जानते ही होंगे जी सही पहचाना आपने ये हैं आपके हमारे मिर्जापूर के कालीन भाईया पर क्या हो अगर इनका कैरेक्टर यानि के पंकच त्रिपाडी को रिप्लेस कर दिया जाए यहां अब हम जस्ट किडिंग नहीं करेंगे क्योंकि ये सच है मिर्जापूर एक ऐसी वेब सीरीज है जो इसका अर एक एपिसोड हिट रहा है रही बात दीनों सीजन की तो OTT प्लाटफॉम पर इसका जबरदस बस रहा है और सीजन के साथ कहानी आगे पढ़ती चली गई और तीसरे सीजन का कहानी में जबरदस मोड आए है मिर्जापूर सीरीज इतनी जादा हिट हो गई कि वेकर्स ने इसके फिल्म बनाने का डिसीजन ले लिया है लेकिन फर्क इतना होगा कि कारेक्टर्स की चहरे बदल दिये जाएंगे इतना नहीं फिल्म में कालीन भाया का चहरा भी डिसाइड हो चुका है लेकिन और्यंस को ये बात रासी नहीं आ रही है लेकिन देखा जाए तो इतने भी बुरे अक्टर नहीं है रितिक पर सारा मैटर तो कालीन भाया का है न कालीन भाया बनकर पंकच त्रिपाधी ने लोगों के दिलों में अपनी एक अलगी इमेज बना ली है वो कामेडी के साथ एकदम सीरियस वाले रोल भी कर सकते हैं लेकिन इकी कमपारिजन में लोगों को लगता है कि रितिक रोशन पंकच त्रिपाधी वाला मजा नहीं दे सकते ना ही वो कालीन भाया के किरदवार में जचेंगे इसको लेकर वो बिल्कुल अगेंस्ट हैं वही पबलीक ये भी सोचते हैं कि रितिक रोशन सिर्फ फ्रिश या बोर जैसे फिल्मों में ही फिट बैठते हैं वही पंकच त्रिपाधी और रितिक रोशन में एक और फर्क ये नज़र आता है कि रितिक रोशन काफी modern टाइप के हैं वही कालीन भाईया थोड़े देसी अंदास के हैं जिसे शायद सिर्फ पंकच त्रिपाधी कर सकते हैं उनका बोलने का अंदास, उनके चलने का धंग, उनके ओडने पहनने का धंग सब कुछ पंकच त्रिपाधी पर ही चचता है इवन अगर कभी दोस्तों में मिर्जापूर की बात चड़ जाए और जिक्र हो जाए कालीन भाईया का तो दिमाग में पंकच त्रिपाधी ही सबसे पहले आते हैं तो बला कोई कैसे रुटेक कॉशन को उनकी जगा लेने दे सकता है हम सबने देखा है कि मिर्जापूर में कालीन भाईया का बड़ा नेगेटिव रोल है लेकिन औरियंस की नजरियां से देखेंगे तो उनके लिए तो अच्छा ही है वही अगर पंकस्त्रिपाडी की बात करें तो वो खुद में ही एक वरसिताइल आक्टर है वो चाहे तो इस कैरक्टर के लिए मना भी कर सकते थे या फिर कोई दूसरा कैरक्टर भी चूज कर सकते थे फिर ऐसा कालीन भाईया में उन्हें क्या नजर आया कि उन्होंने इसी कैरक्टर को करने की ठान ली दरसल एक इंटर्व्यू के दौरान पंकस्त्रिपाडी में बताया था कि बेशक कालीन भाईया वेब सीरीज में एक बुरे आत्मी हो लेकिन कहीं न कहीं तो उसमें अच्छाई होगी जिसमें अप्यूसिप वर्च या गालिया नहीं होगी लेकिन वहीं अगर आप पंकच त्रिपाडी यानि की कालीन भाईया के डायलॉक्स को देखोगे तो उसमें आपको बहुत ही रेर अप्यूसिप वर्च या गालिया देखने को मिलेंगी क्योंकि पंकच त्रिपाठी ने अपने हिसाब से इन डायलोग्स को इस्तमाल किया अपने अकॉर्डिंग ही डायलोग्स को सेट किया है जुसमें गालियों का इस्तमाल सिर्फ उनी जगाहों पर है जहां उन्हें यूज करना जई लगा वहीं एक तरफ वेब सिर्फ में देखा गया है कि वो खुद गुड्टू भाईया को ग्यान देते हैं कि आरतों की इज़त करनी चाहिए उनसे तमीज से पेश आना चाहिए तो वहीं दोसरी तरफ देखने को मिलता है कि वो खुद आरतों की इज़त नहीं करते वहीं कालीन भाईया में एक और अनोखी चीज़ देखे जाए तो वो यह है कि वो खुद किसी गुंडे से कम नहीं है लेकिन एक तरफ मुन्ना है जो ऐसे गलत रास्ते पर चल रहा है जहां खून, खराबा, गुंडा, गर्दी, सब कुछ है उसको वो खुद उस रास्ते पर जाने के लिए रोकते हैं वो चाते हैं कि मुन्ना इस रहा से हटकर अच्छे कदमों पर चले अब कालीन भाईया के इसी अनोखे अंदास को देखते हुए पबलिक को वो इतना पसंद आते हैं इसलिए आज उनके रिप्लेस्मेंट को लेकर पबलिक इतना गुसा आई है वोने लगता है कालीन भाईया का रुत्बा, अंदास और एटिट्यूड वितिक क्रॉशन नहीं दिखा बाएंगे वेसे आपका कालीन भाईया के रिप्लेस्मेंट पर क्या कहना है हमें कॉमेंट में अपनी राय सरूर बताएं